दोस्तों, मैं subhash goyal, managing director Vaidban ayurvedic Chandigarh की ओर से आप सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ। जो हमारे वैद्य हैं, जो अलग-अलग नुस्खे तैयार करते हैं ayurvedic के माध्यम से, नेचुरोपैथी के माध्यम से, जो घरेलू चीज़ें और medicine आपको बताई जाती है, वो उसके पीछे हमारे अलग-अलग जो वैद्य काम करते हैं, मैं उन वैद्यों का भी बहुत आभारी हूँ, क्योंकि उनके बनाए हुए जो नुस्खे आप तक पहुँचते हैं, जो दवाइयाँ आप तक पहुँचती हैं, आप लोग उसको आजमाते हो, यूज़ करते हो, उसके बाद जो फीडबैक देते हो, उससे हमारा जो हौसला है वो और बनता है। उसके लिए हम आपको फिर से एक बार धन्यवाद देते हैं और ये भी बताना चाहेंगे कि इसके लिए हम अकेले नहीं हैं, बहुत बड़ी एक टीम काम करती है, बहुत दिग्गज लोग काम करते हैं। अब जो प्रोग्राम आप देख रहे हो, इसको बनाने के लिए एक बहुत बड़ा यूनिट है, वो काम करता है और साथ ही क्लिनिक के अंदर वैद्य काम करते हैं, स्टाफ काम करते हैं, फैमिली पूरी हमारी इसमें इन्वॉल्व है और हम चाहते हैं कि हम अपने देश के लिए कुछ अच्छा करें और उसके उसके ज़रिए चलते चलते हमारे साथ बहुत दिग्गज लोग जैसे पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री से और बॉम्बे की हिंदी फिल्म इंडस्ट्री से बड़े-बड़े दिग्गज लोगों ने हमारा सहयोग किया है, हमारे साथ जुड़े हैं और उनमें से आज बहुत ही खास मेहमान मैडम उपासना सिंह जी हमारे साथ शो में मौजूद हैं। आइए मिल कर के उनका स्वागत करते हैं। जी मैडम जी, बहुत बहुत स्वागत आपका दोबारा से फिर हमारे विशेष कार्यक्रम subhash goyal health show में। इस बात की हमें बहुत खुशी है कि आप फिर से आए और अच्छा लगा। और ये एक बड़ी खुशी इस बात की है कि आप पहले से ज़्यादा स्लिम ट्रिम और फिट नज़र आ रहे हो और इसकी हमें खुशी है कि आप पहले स्मार्ट लग रहे हो।
Thank you, thank you so much Goyal साहब मुझे इनवाइट करने के लिए।
जी।
और मेरे को सब लोग आजकल बोलते हैं कि मैं पहले से स्लिम हो गई हूँ, लेकिन उनको ये राज नहीं पता है कि ये मैं सिर्फ आपकी वजह से हुई हूँ।
हाँ। क्या?
आपने मुझे medicine दी थी गुलू गुलू।
गुलू गुलू कैप्सूल और टैबलेट। हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल।
जी, दी थी ना, तो मैंने वो यूज़ की और देखिए
वो सचमुच कमाल कर रही है।
और सच में वो बहुत ही कमाल है।
हम्म।
और मुझे आजकल हर जो भी मैं शूट कर रही हूँ या और मैं अपने आप को बहुत फिट भी महसूस कर रही हूँ।
एनर्जेटिक भी, एनर्जेटिक भी, हाँ।
हाँ, अब मेरे को हाँ एनर्जी लेवल मेरा अप हो गया है।
हाँ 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 हाँ।
और जैसे मुझे लगता था कुछ देर शूट करने के बाद कि मैं टायर्ड हूँ या कुछ, अब मुझे नहीं लगता है।
उसमें बड़ी अच्छी चीज़ है, गार्सिनिया कंबोजिया डाला जाता है उसके अंदर, जो मतलब महिलाओं को तो है, पुरुषों को भी बहुत गुड फील करता है। एक आपको वो भी दिया था ना, क्या नाम लेते हैं, पंचम गोंद घटाए तोंद।
हाँ हाँ हाँ, वो भी मैंने यूज़ किया है।
<laughs> वो भी दिया था।
तो मैं सबको बोलती हूँ देखो मैं तो ऐसे ही हो गई, लेकिन अभी मैं पूरी दुनिया को ये बताना चाहती हूँ कि इसका जो राज है वो गोयल साहब हैं।
तो तो जी धन्यवाद धन्यवाद।
<laughs> और
आज आपको देख के बहुत खुशी हो रही है शो में, आप मुस्कुरा रहे हो, खुश हो, बहुत बड़ी बात है।
अ, मुझे भी मैंने पिछली बार देखा आप इतने स्लिम हैं और मैं जब बैठी तो मैं एकदम हेल्दी और वैसे अभी भी मैं आपकी medicine जो है लगातार खा रही हूँ और मुझे लगता है कि अगली बार जब मैं आपसे मिलूंगी ना तो मैं बिल्कुल आपके जितनी स्लिम हो जाऊँ, पाँच किलो तो कम करूंगी।
<laughs> हाँ हाँ, पाँच छः किलो और कम करेंगे। <laughs> हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
गोयल साहब, जैसे आप अपनी दवाइयों के साथ और अपनी दुआओं के साथ लोगों को ठीक करते हैं ना, वैसी एक थेरेपी मैंने भी ईजाद की है,
दुआओं। अरे वाह, ऐसी कौन सी थेरेपी है जी जो आपने ईजाद की है?
लाफ्टर थेरेपी।
अरे वाह, आपकी थेरेपी की तो दुनिया दीवानी है, हम भी आपकी लाफ्टर शो देख देख के तो हमने अपने आप को फिट रखा हुआ है मैडम।
<laughs> Thank you.
और ये थेरेपी ऐसी है, ना हिंग लगे ना फटकड़ी, और रंग चोखा ही चोखा, ना कोई मिलावट ना कोई धोखा।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, और पैसे भी खर्च नहीं होते।
<laughs> और पैसे भी खर्च नहीं होते।
<laughs> पहले गोयल साहब, पहले का ज़माना जो है ना वो बहुत अच्छा था।
<laughs> हाँ जी
मतलब सब लोग अपने फंक्शंस में मिलते थे, रिश्तेदार मिलते थे, दोस्त मिलते थे, सब लोग इकट्ठे होते थे, जोक्स बोलते थे, हंसी मजाक होता था, हंसते थे, नाच गाना होता था।
जी, हाँ हाँ हाँ।
तो आजकल तो वैसा रहा नहीं, पार्क्स में जाते हैं और एक नकली हंसी हंसते हैं।
हाँ हाँ,
पहले उस लाफ्टर का नशा ही कुछ और था, है ना।
कुछ अर्थ है
लेकिन आजकल के ज़माने में आपको तो पता ही है और लोग कितने दुखी हैं, कहीं शराब हो या गुटखा हो या इतनी तरह के नशे हो गए हैं कि जिन्होंने घर बर्बाद कर दिए हैं। और मैं तो बहुत सारी फैमिलीज़ को, ऐसी फैमिलीज़ को मिली हूँ जो रोते हैं कि मतलब ये हमारे बच्चों ने ड्रग्स लेना शुरू किया और कैसे बहुत सारे बच्चे रहे ही नहीं दुनिया में और इस तरह से।
होते ये ये ना मैडम बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है कि अकेलापन, और लोगों को आपस में रिश्तेदार, पहले क्या होता था, जैसे मान लो कोई मैट्रिक के एग्ज़ाम हो गए तो घरों में बुआ के फूफे के इधर उधर बच्चे आते थे, माहौल चेंज होता था, एक दूसरे को समझते थे, बच्चों को डेवलप होने का समय में।
हाँ। हाँ।
अब तो मतलब बच्चे मोबाइल से बाहर नहीं निकल रहे, माता पिता अपने मोबाइल से बाहर नहीं निकल रहे, और छोटा सा बच्चा अगर रो रहा है कोई दो साल का, उसको रोने से चुप कराने के लिए दूध तो क्या देना था, कुछ खाने को क्या देना था, उसको मोबाइल पकड़ा देते हैं और वो बच्चा उसमें लग जाता है।
हम्म, बिल्कुल सही बात।
अब जहाँ उसने दादा दादी की कहानियाँ सुननी थी, उसका आनंद लेना था, वो नशा लेना था, तो उसकी जगह पे उसके हाथ में आ गए वो टिन्नू मिन्नू सारे, चिंकू पिंकू, तो वो सुनता है बेचारा, वो वैसा ही होगा।
हम्म, हाँ,
तो उसमें अब अगर सुनता है कि मॉम डैड, तो वो तो वैसे ही बोलेगा। अब हम बोलते हैं ये डैड स्किन हो गई, हम बोलते हैं ये ये ऐसा हो गया, तो वो डैड स्किन को अब अपने पापा को डैड बोलता है।
सही।
तो मतलब ये चीज़ें बदल गई हैं। और धीरे धीरे जब वो बच्चे बड़े हो रहे हैं तो उनको खुशी ढूंढने के लिए, थोड़ी खुशी के लिए कभी वो इतना सा पैग लेते हैं, एक दूसरे को बोलते हैं ये ले लिया कर यार, थोड़ा खुश रहा कर, मस्त रहा कर। जबकि मस्त रहने के लिए तो सबसे बड़ी मस्ती जो है वो परिवार की है, दोस्तों मित्रों की है। तो लोग नशे में बहुत बुरी तरह जा रहे हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने। मतलब इतने यंगस्टर्स, मैं तो बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मेरे बेटे ने कभी शराब और नशे को नहीं छुआ, लेकिन उसके जो दोस्त हैं बहुत सारे, तो वो बोलता है आम ही जगह पे, जैसे कॉलेजेस में और सब जगह पे वो ड्रग्स सप्लाई की जाती हैं।
हम्म। अरे वाह। हम्म, हम्म। हाँ, हम्म, हम्म, हम्म। मतलब ये चीज़ कॉमन हो गई है। जैसे पहले होता था ना, किसी का बच्चा नशा करने लगता था गांव में, पूरे गांव में सनसनी हो जाती थी कि इसको बचाओ भाई, नहीं तो पूरे गांव को ख़राब करेगा, है ना।
हाँ। जी।
तो अब क्या होता है, जिसका बच्चा ख़राब हो गया दूसरे लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। उनको ये नहीं पता कि ये आग इस घर में लगी है तो साथ भी लगेगी लगेगी कभी ना कभी। तो आजकल जो नशे की प्रॉब्लम चल रही है, जैसे मान लो अपने पूरे देश की अगर मैं बात करूं, हिंदुस्तान की बात करूं, मुझे बाहर की बात करते हुए ज़रूरी नहीं, पहले अपना घर तो देखें, इसको सफाई कैसे होगी, फिर हम दूसरे पे उंगली उठाएंगे।
हम्म।
तो मतलब अपने पूरे देश में गुटखा, खैनी, तम्बाकू के कारण इतने लोग कैंसर से पीड़ित हो रहे हैं, माउथ कैंसर, लंग्स कैंसर से पीड़ित हो रहे हैं।
जी।
फिर दूसरा, शराब के कारण लोगों को brain brain haemorrhage, brain stroke, brain में मतलब वीकनेस, भूलने की आदत, मतलब शराब इंसान को बिल्कुल निकम्मा कर रही है। शराब भी असली मिले तो माने, अब शराब में गुटखा खैनी में है क्या, मतलब वो एक ऐसी हेल्थ को कबाड़ कर देने वाली चीज़ें हैं।
जी।
लोग कैसे यूज़ कर रहे हैं भगवान ही जाने।
बिल्कुल, और आपकी दुनिया बहुत शुक्रगुजार है कि आपने ऐसी ऐसी दवाइयाँ ईजाद की हैं जिनकी वजह से लोगों ने नशा छोड़ दिया है, बहुत से लोगों ने।
हम्म। जी।
और मैंने आ, मैं पिछली बार आपके क्लिनिक आई थी तो मैंने देखा था कि लोग कितना आपको thank you बोल रहे थे, परिवार आ रहे थे और आपको बोल रहे थे कि आपकी वजह से हमारे बच्चों ने नशा छोड़ा है।
हाँ। ये हम बिल्कुल उनकी बात ठीक है, वो लोग तो कई बार कहते हैं कि जी आपकी वजह से। मैं कहता हूँ ये सिर्फ बाबा नानक की कृपा है हमारे क्लिनिक के ऊपर। मैं सच बताता हूँ मैडम, हमारे जो क्लिनिक है वो हम क्लिनिक उसको मानते नहीं, हम उसको एक मानते हैं कि ये हमारे गुरु का घर है, इसके अंदर वो खुद विराजमान है। और जो हम दवाइयाँ देते हैं आम वैद्य भी वही देते हैं, कोई ग्रंथ से बाहर कुछ नहीं है।
जी।
तो वहाँ से दी हुई medicine से डे वन से इंसान नशा छोड़ता है। अभी हमारे पास क्या था, गुटखा, खैनी, जो तम्बाकू, सिगरेट, इसके लिए कभी कोई treatment नहीं था। मैं आपको सच बताऊं मैडम। और जो लोग नशे करते हैं, जैसे अफीम है, स्मैक है, चिट्टा है, कोई भी नशा है, तो उसके लिए देखिए आप पहले दिन से हम कहते हैं कि ये नशा छोड़ दो और ये दवा ले लो।
जी।
तो उस दवा में बाबा जी की ऐसी कृपा होती है कि पहले दिन से इंसान ऐसे गुलाब की तरह खिलता है, उसको पता चलता है कि यार मैं अभी तक अंधेरे में रहा, लेकिन मैं कहा बाबा जी ये कृपा क्यों नहीं कर रहे हमारे ऊपर कि जो तम्बाकू है उसी तम्बाकू से बनता है गुटखा, उसी से खैनी बनती है, उसी से सिगरेट बनती है, उसी तम्बाकू से हर वो नशा बनता है जो धुआं बनता है, तो क्यों ना उसका कोई एंटीडोट है। तो मैडम उसका एंटीडोट फिर मैंने जब भी गुरु महाराज से अरदास करी है, तो जब ऐसे मैं ग्रंथ को ऐसे खोलता हूँ जी, ग्रंथ ऐसा है हमारे पास जो सबके पास है, मेरे कोई बाप दादों का नहीं है, वो पूर्वजों का ग्रंथ है।
जी।
जब उसको हम, हम मैं, मैं फिर गुरु महाराज का नाम लेके उसका पन्ना खोलता हूँ, पन्ना खुला मैडम, उसके ऊपर लिखा हुआ था अकरकरा। मैं शरेआम बोल देता हूँ ऐसी चीज़ों को, ताकि जो भी वैद्य लोग बनाएं या जो भी मेरी माताएं बहनें इसको लें, बाजार से लेके बना सकती हैं, मेरे से आने की ज़रूरत भी नहीं है। ऐसी चीज़ खुल के आई, क्योंकि जब उसमें बाबा जी का नाम आता है तो वो फिर पूरी दुनिया के लिए होता है, वो सरबत के भले के लिए होता है। तो फिर मैंने उसको खोल दिया तो उसमें अकरकरा का नुस्खा लिखा हुआ था जी। अकरकरा ऐसी जड़ी बूटी है, गॉड की दी हुई है, कीमती ज़रूर है, जाएंगे पंसारी के पास पता चलेगा उसकी कीमत, बहुत कीमती है। और उसका क्या है कि उसका छोटा सा कण, मतलब जैसे मान के चलो कि जितना क मटर का दाना होता है उतना सा लेना है, उसको लेके इंसान मुंह में रख के चबा ले।
जी।
अगर वो दिन में बीस बार, बीस बार गुटखा खाता है, दिन में पचास सौ सिगरेट पीता है, अगर उसको उसने रख लिया मैडम तो दस प्रतिशत पे आ जाएगा वो डे वन से, मतलब सौ की जगह दस पे।
अरे वाह! ओह!
मतलब वो, वो आपके मुंह, हाँ आपके सलाइवा को इतना कंट्रोल करता है वो, जो मेरे वैद्य भाई हैं वो जानते हैं मैं क्या बता रहा हूँ, और वो लोग जान जाएंगे जो उस चीज़ को यूज़ कर लेंगे कि उसको चबाने के बाद मुंह का टेस्ट ऐसा हो जाता है, वो सिगरेट पिएगा ना उसको सिगरेट का पता ही नहीं चलेगा वो पी रहा है, वो गुटखा खाएगा उसको स्वाद ही नहीं आएगा, वो उससे लगेगा उसको मैंने क्या डाल लिया मुंह में, थूक देगा।
मतलब फर्स्ट डे से ही इतना असर करेगा वो? ओह!
मतलब वो ऐसी चीज़ है। और साथ में वो ब्रेन को एक्टिव करता है, मुंह में दुर्गंध आती है उसको दूर करता है, दांतों के अंदर कीड़ा लग जाता है उसको दूर करता है। मतलब बाबा जी ने ऐसी कृपा कर दी मैडम। उसके बाद मैंने उसको यूलिप के नाम से, जैसे लोग कूलिप लेते हैं ना ऐसी गद्दियाँ सी फंसा, मैंने उसको फिर यूलिप के नाम से गवर्नमेंट से अप्रूव करवाया, सर्टिफाइड करवाया और उसको लोगों को दिया, और कमाल के रिजल्ट आए हैं।
जी।
पता नहीं कितने लोगों को गुटखा छुड़वाया उसके साथ।
अरे वाह! मुझे ना आपकी ये बात हमेशा ही बहुत अच्छी लगती है कि आप परमात्मा में, वाहेगुरु में इतना ज़्यादा बिलीव करते हो। जैसा आपने कहा ना कि हम कभी किसी भी प्रॉब्लम में होते हैं या हम किसी तकलीफ़ में होते हैं, जब हम परमात्मा को याद करते हैं तो भगवान कोई ना कोई रास्ता दिखाता है, जैसे कि आपने।
दिखाते हैं, तुरंत दिखाते हैं।
और आपकी एक अच्छी बात ये मुझे लगती है कि लोग जितने भी लोग दवाइयाँ बनाते हैं या कुछ ईजाद करते हैं, वो कभी भी नहीं बताते कि उसका नुस्खा क्या है, वो किस तरह से बनाया जाता है।
हम्म।
लेकिन आप हमेशा हर चीज़ के बारे में बहुत ही डिटेल में बताते हैं कि अगर मुझसे नहीं खरीदना तो आप घर में बनाइए और किस तरह से बनाइए।
बनाइए, बनाइए, हाँ। और देखो गूगल पे मैं बोलता हूँ ना, गूगल पे जाओ, अकरकरा लिखो, अकरकरा प्लांट लिखो, अकरकरा जड़ी बूटी लिखो, खुलकर सामने आती है चीज़, और उसके फ़ायदे देखो, पता करो।
मतलब ऐसा मुझे कोई भी नहीं मिला आज तक।
आप कहोगे गोयल साहब ने तो बैठे बिठाए ऐसी चीज़ बता दी। अब अब मैडम देखो 140 करोड़ की आबादी मान के चलते हैं, उसमें से कम से कम 100 करोड़ लोग हैं जो इस चीज़ को सेवन कर रहे हैं।
वही। हम्म।
मैं आपको सच बता दूं, 100 करोड़ बंदा ये चीज़ ले रहा है।
हम्म।
अब वो जो गुटखा खैनी बनाने वाला इंसान है, अगर उसको 100 करोड़ आदमी एक रुपया भी रोज़ का दे तो कितना रुपया दे रहे हैं उसको, और वो सारा वेस्टेज है।
बिल्कुल।
और अगर हमने अकर करा बताया तो इंसान जाएगा जड़ी बूटी की दुकान से सौ रुपये का खरीद के लाएगा, सदा के लिए उसका पीछा छूट जाएगा इन चीज़ों से। और जो हमने यूलिप बनाया वो गवर्नमेंट से सर्टिफाइड लोग मंगवाते हैं, उसके ऊपर लिखा हुआ है। अच्छा एक बात और मैडम, कई लोग ये कहते हैं कि सर अगर हम सिगरेट नहीं पीते या हम गुटखा नहीं खाते तो हमें ना टॉयलेट नहीं आती। ऐसे देखो क्या उन्होंने एक्सक्यूज़ बनाया, और ये सत्य भी था। जब हम इसमें गए ना जी, वो वो जो गुटखा खैनी है वो उसके इंटेस्टाइन को संकोचित कर दे, सिंकोड़ देता है, सुकड़ जाता है उसका पेट, मैदा, तो उसके अंदर वो फंगस भी लग जाता है।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो क्योंकि जो सिगरेट पिएगा, आप एक सिगरेट का कश लेके किसी को बोल, जो कश ले रहा है उसको बोलो क्या चल अपने कश भर लिया, धुआं अंदर है ना, मुंह में सफ़ेद रुमाल रख के अच्छे से फूक मार दे, तो वो जहाँ से वो हवा निकलेगी ना जी, उस जगह पे इतना काला हो जाएगा, तो वो आपके अंदर जाके क्या करता होगा,
बिल्कुल, और लोग तो लगातार पीते रहते हैं, एक ही दिन में कितनी कितनी सिगरेट्स और
मजा लेते हैं, मज़ा लेते हैं। और जबकि वो मज़ा नहीं है, वो जीवन भर की सज़ा है मैडम। जब आप बूढ़े होते हो ना, खांसते हो तो बच्चे आपका बिस्तर बाहर लगा देते हैं घर से, उसी के कारण। मतलब ये बंदे को सोचना चाहिए।
बिल्कुल।
और उसके बाद फिर कब्ज़ के लिए हमने उनको दिया स्पेशली वैद्यवान का कब्जनाश।
हाँ।
कब्जनाश जो हमारा पाउडर बनता है वो बना तो उनके लिए था, पूरी दुनिया के काम आया जी।
जी।
जिनको ये कहते थे लोग कि दो दो दिन हम टॉयलेट नहीं जा पाते, गोयल साहब हम तो कोई नशा भी नहीं करते, हमें आती नहीं है, हमें कई बार दो दो तीन तीन बार दिन में जाना पड़ता है, कई बार आधा आधा घंटा बाथरूम में लग जाता है। तो उनके लिए जब हमने बनाया तो नशा छोड़ने वालों के लिए था कि आपका पेट भी साफ रहे और आप ईजी छोड़ दो इसको। तो वो बन गया कब्ज नाश, एन डब्ल्यू के नाम से हमने बनाया उसको। एन डब्ल्यू का मतलब हमारा होता है कि न्यू, ये हमारा नया प्रोडक्ट है, तो वो हमने दे दिया।
अच्छा।
तो उसको भी गवर्नमेंट से फिर सर्टिफाइड करवाया। मैं उसका नुस्खा भी शेयर करूंगा। रीज़न है नुस्खा शेयर करने का मेरा एक, क्योंकि मैं ये बात को अच्छे से मानता हूँ, जानता भी हूँ कि हम दुनिया में क्यों आए थे और हमने दुनिया में करना क्या था और उसके बाद जाना कहाँ है, ये बात मैं जानता हूँ और सबने जाना है मैडम।
बिल्कुल।
और जाने से पहले जो इंसान ग्रंथ लिख के गए हुए हैं हमारे पूर्वज, हम उनके ग्रंथ पढ़ के आज भी लोगों को फ़ायदा दे रहे हैं। तो क्यों ना हम नुस्खे बोल दें कि आज सदियों के बाद भी लोग अपने वीडियो देख करके उसका फ़ायदा उठाएं, जब हम दुनिया में भी ना हो।
पर ऐसी सोच सभी की होनी चाहिए।
होनी चाहिए तो संसार स्वर्ग हो जाएगा जी।
बिल्कुल।
और मैं बताऊं मैडम, इसमें क्या हमने सबसे पहले हमने डाला इंद्रायण का जड़। इंद्रायण होता है जो कौड़तुम्बे का जड़ होता है। अब कौड़तुम्बी को तो दुनिया जानती है, इंद्रायण को दुनिया जानती है।
अच्छा। हम्म।
गूगल सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा जी इंद्रायण जो है ना, वो जैसे हम बर्तन साफ करते हैं ना, वो ब्रश डाल के, उसकी मैल उतारते हैं।
जी।
वो ऐसे इंटरेस्टेन को खुरच खुरच के आपके साफ कर देता है और आपको ऐसे लगता है जैसे स्वर्ग में हम आ गए।
ओ अच्छा।
और साथ में इसके निशोथ है और काला दाना।
हाँ।
ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वैद्य भाई लोग तो अच्छे से जानते हैं, लेकिन आप लोग तब जानेंगे जब इनको जो मैंने बोला इसको सुन के ध्यान से नोट करके आप गूगल पे डालते जाइएगा, आपको पता चलेगा कि गोयल साहब ने तो ये कटोरे में समुंदर भर रखा है, मतलब छोटी सी डब्बी में आपके पेट का इलाज है। और इसके अंदर फिर डाला जी हमने सरनाई की पत्तियां डलती हैं और इसके अंदर डलती है हरड़ और उसके बाद इसके अंदर काला नमक डलता है। और ये पाँच छः छः चीज़ें हैं मैडम, और छः चीज़ें जो हैं इंटेस्टाइन को ऐसे साफ़ करती हैं। और इंसान कहता है कि यार मैं जो रोज़ एक चूर्ण का चम्मच लेता था या एक गोली खानी पड़ती थी, कोई कैप्सूल खाना, तब सुबह क्लियर होते थे, उनके लिए ये हो गया कि दो तीन महीने इसको खा लो, उसके बाद मतलब ही नहीं है। फिर वो कहते हैं कि कब्ज है तो ना हो उदास, क्योंकि आ गया है वैद्यवान का कब्ज नाश। मतलब मज़ा आ जाता है उन लोगों से सुन के। तो ये चीज़ें जब हम देखते हैं, देखो कैसे आपके चेहरे पे खुशी आई।
<laughs>
मतलब हम कहते हैं कि हंसते खेलते हुए इलाज करो लोगों का, रुला रुला के नहीं। अब लोगों को इतना रुलाते हैं ना कई डॉक्टर या वैद्य कि भाई तू तो सही टाइम पे आ गया, अगर तू दस मिनट भी लेट हो जाता ना पता नहीं क्या हो जाता। भाई भाई तू कौन सा <laughs> वो है कि जमराज से छुड़ा लेगा इसको, तू ये बोल कि भाई तू आ गया, अब देखते हैं बाबा जी क्या कृपा करते हैं तेरे ऊपर।
बिल्कुल सही बात है। हम्म। नहीं, अभी मेरे साथ ही अभी कुछ दिन पहले ही एक्सपीरियंस हुआ कि हमारे रिलेटिव्स का एक लड़का था, उसकी पीठ में ज़रा काफ़ी पेन स्टार्ट हो गया, तो वो डॉक्टर के पास गया।
हम्म। हम्म हम्म।
मैं वो हॉस्पिटल का नाम नहीं लूँगी, लेकिन तो बहुत बड़ा हॉस्पिटल, और उन्होंने बोला कि इसका इलाज करना पड़ेगा, वो जो हड्डी है वो बढ़ गई है पीछे की, जो रीढ़ की हड्डी है, तो वो काटनी पड़ेगी।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
तो मैंने बहुत उनको मना किया, मैंने उनको बोला कि ये मत करिए, एक्सरसाइजेज और दूसरे जो ayurvedic इलाज है वो कीजिए।
हम्म।
तो उन्होंने वो कटवा दी हड्डी, वो बोलते नहीं नहीं ये तो पेन नहीं जा रहा है।
हम्म।
और अभी वो ठीक भी नहीं हुआ था, पंद्रह बीस दिन हो गए, तो वो उतनी ही पेन फिर से स्टार्ट हो गई। बोलते अभी सेकंड ऑपरेशन करना पड़ेगा।
हम्म।
और फिर उन्होंने, डॉक्टर ने ये भी बोला कि जब सेकंड ऑपरेशन होगा तो उसके बाद आप कभी जिम नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो एक्टर है लड़का, तो आप जिम नहीं कर पाओगे, आप ये नहीं कर पाओगे, आप ये नहीं कर पाओगे। तो अब फिर से मैंने उनको बोला कि ये मत कीजिए ऑपरेशन अभी वो, और अभी वो ठीक हो रहा है।
हम्म।
तो डॉक्टर जो इतना अच्छा प्रोफेशन है, जैसे कि कहते हैं कि डॉक्टर्स को भगवान मानते हैं कि वो आपको जीवन दान दोबारा देते हैं, लेकिन अब सब लोगों ने उसे एक प्रोफेशन की तरह ले लिया है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
प्रोफेशन भी मैं कहती हूँ कि चलो ठीक है, आप पैसे ज़रूर लीजिए, लेकिन इंसान को ठीक तो कीजिए। लेकिन पैसे भी आप ले लें और फिर वो ठीक भी ना हो और आप फिर उसे और ऑपरेशन और ऑपरेशन और दवाइयाँ और एंटीबायोटिक्स, तो वो इंसान कहाँ जाएगा?
मैडम सारे हिसाब किताब यही होते हैं।
मैंने उन सबको देखा हुआ है कि उनका एंड क्या होता है। ऐसी कोई बात नहीं है, सारे हिसाब होते हैं।
बिल
अब जैसे मैं कहता हूँ, अब जैसे सेलिब्रिटी लोग हैं, जैसे आप सबके साथ आपका बहुत अच्छा बॉन्डिंग है, हम जानते हैं, चाहे वो छोटा आर्टिस्ट है, इवन टू स्पॉट बॉय से लेके धर्मपाजी तक, सबसे आपका एक बड़ा हेल्दी रिलेशन, और साउथ में भी, पंजाब में भी, हरियाणा में भी, हिमाचल में भी, आप कौन सी ऐसी स्क्रीन है जिस पे आप नहीं हो?
हम्म। बिल्कुल जी। जी, मैं भगवान की दया से मैंने सारी लैंग्वेजेस में काम किया है।
<laughs> हाँ, काम करते हो। तो मैं सबसे पहले ये आज टीवी चैनल के माध्यम से ये कहूँगा कि उपासना जी की बात को ज़रूर माना करो, क्योंकि इनका जो एक्सपीरियंस है वो वो सिर्फ फिल्मों तक या सीरियल तक नहीं है, इनका लाफ्टर में भी बहुत एक्सपीरियंस है कि हंसा के लोगों को कैसे ठीक किया जा सकता है।
जी।
और दूसरा, इनका आजकल एक्सपीरियंस बढ़ रहा है subhash goyal के साथ बैठ बैठ के कि जड़ी बूटियां क्या क्या करती हैं, नाम सीख रहे हैं आप तो।
बिल्कुल, मैं तो हैरान हो जाती हूँ। और मैं पिछली बार भी जितनी आपने मुझे medicine दी थी मैं लेके गई और मैंने बहुत सारे लोगों का इलाज किया उससे, मैं खुद डॉक्टर बनी हुई थी।
<laughs> हाँ, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जितने भी सेलिब्रिटी हैं वो subhash goyal तक अप्रोच करते ज़रूर उनको लगता होगा कि चंडीगढ़ कौन जाएगा, लेकिन उपासना जी के साथ भी अप्रोच कर लिया करो कि मैडम कुछ आप ही बता दो।
<laughs>
अब जब बताएं तो नेचुरली है कि वो चीज़ खजाना।
हाँ, तो मैं भी बता दूंगी कि गोयल साहब ने मुझे कौन-कौन सी दवाइयाँ दी हैं और मुझे किस-किस से फर्क पड़ा है।
<laughs> अभी देखो आपने बोला कि ऑपरेशन हो गया उसका पीछे, है ना, उसका इलाज पता है क्या था?
बिल्कुल।
बड़ा सिंपल मैडम इलाज है, गुड़ लेना है, गुड़ घर में होता है, उसके अंदर अदरक, उसके अंदर अजवाइन, दोनों को मिला के अच्छे से तीनों चीज़ों को मिला के तवे पर उसकी रोटी बना के सेक लेनी है।
जी। हाँ, हाँ, बिल्कुल। हाँ।
गरम गरम गुड़ को उठाना है, एक कॉटन के पीस पे लगाना है, जहाँ दर्द उठा था वहाँ चिपका देना है और पट्टा बांध के सो जाए, सुबह कहेंगे ओके है।
ये देखिए कितना सिंपल है और वो कितने महीनों से पेन सह रहा है लड़का ना।
<laughs> हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग कहते हैं ना हम इतने रिकमेंड नहीं करते, उनके लिए हम क्या करते हैं, काला गोंद का जेल बनाया हमने, वो दे देते हैं, उसको रब करो, मसाज करो, धीरे धीरे वो हीट करता है, हीट करता है और बंदे को उसी समय रिलीफ मिलता है।
अच्छा।
क्योंकि ऑपरेशन की तरफ इंसान कंप्रोमाइज़ इसलिए करता है कि उसका दर्द नहीं बंद होता। वो कहता है दर्द बंद करो, डॉक्टर कहता है काटूंगा, वो कहता है काट दे।
नहीं गोयल साहब, वो डरा इतना देते हैं, जैसे कि आपने पहले कहा कि अगर तुम बस बिल्कुल टाइम पे आए हो, अगर थोड़े घंटे भी लेट हुआ होता तो फिर तुम्हारा कुछ नहीं बन सकता था, फिर तो पता नहीं।
हाँ। हाँ, पता नहीं क्या होता। हाँ हाँ हाँ।
तो वो इतना ज़्यादा आपको मेंटल प्रेशर दे देती हैं चीज़ें, तो आप मान जाते हैं हर चीज़।
हम्म। हाँ, 10-15% लोग हैं, अभी 80-90% ऐसे डॉक्टर हैं जो जेन्युइन राय देते हैं। बीच में 10-15% ऐसे हैं जो बिल्डिंग बहुत बड़ी बना लेते हैं, खर्चे पूरे नहीं होते, फिर जो कहते हैं जो आ गया भाई वही भला।
नहीं, ये दस परसेंट नहीं, ये नाइन्टी, आप थोड़े ज़्यादा वो डिग्निटी दिखा रहे हैं, ऐसा मत बताइए।
तो <laughs> हाँ, नहीं वो पता है क्या है, हाँ।
नाइन्टी परसेंट मैंने जो एक्सपीरियंस किया है, नाइन्टी परसेंट जो है इस प्रोफेशन में
<laughs> हाँ, आप एक्चुअली बॉम्बे साइड रहते हो, वहाँ पे थोड़ा सा, अभी हम पंजाब में रहते हैं, पंजाब में लोग थोड़े से अभी डेडिकेटेड हैं, तो उधर हो सकता है कि इतना भी हो कि 90% अभी पीछे अक्षय कुमार जी की एक फिल्म आई थी गब्बर सिंह, उसमें भी उन्होंने दिखाया था ये चीज़ बहुत अच्छे से फिल्मा के दिखाई गई लोगों, और सच्चाई है, लोग काफ़ी अवेयर हुए उसके साथ, बहुत फर्क पड़ा।
<laughs> बहुत हो गया है। हाँ बिल्कुल। नहीं, और वो सच्चाई है। हाँ। बिल्कुल। जब हम लोगों के साथ जो उनको पता है कि प्रेस और मीडिया के साथ जुड़े हुए लोग हैं, उनके साथ ऐसा हो सकता है, तो जो लोग बेचारे गांव से उठ के जाते हैं या इलाज के लिए वहां पे जाते हैं, आप उनका सोचिए उनका क्या हाल होता होगा।
हम्म हम्म हाँ हाँ। हम तो मैडम आंखों से देखते हैं कि हमारे क्लिनिक पे जो वैद्य काम करते हैं, अभी मतलब हमें और बढ़ाने पड़े, अभी हमने सिक्सटी वैद्य कर दिए। पहले हमारे शुरुआत में तीन थे, फिर हमने सोलह करे, फिर तीस करे, अब साठ हो गए जी।
हाँ। देखिए।
मतलब सारे वैद्यों के पास समय नहीं है। क्यों नहीं है कि लोगों को मिल ही कुछ नहीं रहा। लोग कहते हैं कहीं से कुछ मिल जाए, हम उनको कहते हैं भाई हल्दी खा लो, नाड़ियों की ब्लॉकेज खुल जाएगी, पंचम हल्दी बना लो।
हम्म। हम्म।
हमने तो नुस्खा बता रखा है भाई का, हाँ वो पढ़िए देखो, तो वो मैंने दी थी आपको भी।
पंचम हल्दी मैं भी यूज करती हूँ। हाँ, मैंने <chuckles>
पंचम हल्दी में देखो मैडम क्या निखार है, एनर्जेटिक रहोगे आप।
बिल्कुल।
आप देखिएगा कि आप हमेशा एनर्जेटिक रहोगे। सोलह सोलह घंटे, अठारह अठारह घंटे लोग काम करते हैं तब भी थकते नहीं हैं। पंचम हल्दी हमने बनाई उनके लिए थी जो कंप्यूटर पे बैठ के सारा दिन या मोबाइल पे उनकी नज़र लगती है बहुत ज़्यादा, और यहाँ सर्वाइकल होता है, स्ट्रेस पड़ता है, ब्रेन में स्ट्रेस है, उसमें काली हल्दी डाली।
हम्म।
हमने तो ऐसी डाली जी इंजॉय करते करते कि यार काली हल्दी डालो। फिर हमने देखा कि यूरिक एसिड के लिए अम्बा हल्दी डालो, ब्लड यूरिया के लिए वो दारू हल्दी डालो, फिर उसमें पीली हल्दी भी डाल दो, जंगली हल्दी डाल दो ताकि हड्डियों में दर्द ना हो। पांच हल्दियाँ मिला के ना जी हमने पंचम हल्दी बनाई, फार्मूला सरकार को भेजा, उन्होंने अप्रूव कर दिया। कहते हैं गोयल साहब इससे ऊपर क्या हो सकता है।
जी।
आम नॉर्मल हल्दी के अंदर मैडम तीन परसेंट से ज़्यादा करक्यूमिन नहीं होता, इसके अंदर एट पॉइंट समथिंग करक्यूमिन की मात्रा निकल के आई, तब जाके गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव किया। और इसके दो चम्मच जो भी बुजुर्ग हैं, अगर मैडम सचमुच मैं उन लोगों को बताना चाहता हूँ जो अपने बुजुर्गों की कोई सेवा करना चाहते हैं, अगर चाहते हैं कि हमारे बुजुर्गों को हम कोई गिफ्ट दे दें, पहले तो याद रखो कि आपके माता का जन्मदिन किस तारीख को है, आपके पिताजी का किस तारीख को है, और वो आपको किस तारीख को दुनिया में लेके आए थे, उस तारीख को जाके उनका जरूर धन्यवाद करो कि आप इतनी सुंदर दुनिया में हमें इस दिन लेके आए थे। ना कि ये करो कि मेरा जन्मदिन है, मम्मा ने मुझे याद नहीं किया।
जी।
अरे भाई तू याद कर जिसने नौ महीने रख के तेरे को दुनिया में लाई है।
सही कहा।
तो उनको मैं कहता हूँ कि अपने माता पिता को पंचम हल्दी दो चुटकी दूध में डाल के घोल के खुद पिला दो कभी पकड़ के, कि पियो ना अच्छा लगेगा।
हम्म।
उन, उतनी देर उनके पैरों को लगाओ, थोड़ा थोड़ा तेल जो भी है, तो आप देखेंगे आंखें बंद करके आपको बाबे नानक के दर्शन होंगे।
ओह! बिल्कुल सही कहा। ब- बस मेरे को आपकी यही बातें बहुत अच्छी लगती हैं। आप दवाइयों के साथ-साथ ये जो मैंने पहले ही कहा ना कि जो दुआएं आप देते हैं और आपकी जो आंखें भर आती हैं, मतलब आप इतने इमोशनल इंसान हैं ना, आ, मतलब परमात्मा से इतने जुड़े हुए, इसीलिए आज वो तीन वैद से आपके पास साठ वैद हैं और मुझे लगता है अगली बार मैं आऊंगी तो वन सिक्सटी हो जाएंगे इतने।
<laughs> हाँ हाँ हाँ, मुझे ये लगता होता है कि हम बच्चों को, हाँ हाँ, हम बच्चों को सिखाएं। अभी हमने थ्री थाउजेंड का टारगेट रखा हुआ है जी कि इस साल के अंदर अंदर तीन हज़ार वैद हमने India को देने हैं, जो मतलब अच्छे तरीके से पेशेंट के साथ पेश आएँ और अच्छे तरीके से medicine दें और लोग ये कहें कि thank you Goyal साहब।
जी। और लोग तो अभी भी जो आपकी medicine यूज़ कर रहे हैं, जो आपकी दवाइयाँ खा रहे हैं, वो तो कहते ही हैं thank you Goyal साहब।
<laughs> हाँ
मैं खुद कहती हूँ आपको thank you Goyal साहब।
जी, बिल्कुल बिल्कुल, आपका thank you तो हर वक्त सर माथे रहता है जी। <laughs>
<laughs> गोयल साहब, अभी तक आपने जिन भी मेडिसिन्स के बारे में बताया और जिन बीमारियों के बारे में बताया कैसे ठीक हो सकती हैं, बहुत ही अच्छा लगा और बहुत मज़ा आया मुझे सुन के और नई नई बातें सीखने को मिली।
जैसे आप लाफ्टर थेरेपी करते हो, हम पर्सनल टच थेरेपी भी देते हैं साथ में।
वो तो मुझे पता है, मुझे पता है।
<laughs>
आ, आपके बहुत सारे लोग जो आपके पेशेंट्स हैं उन्होंने बताया कि लोग तो सिर्फ दवाई देते हैं, लेकिन गोयल साहब के पास जाओ तो वो सलाह भी देते हैं और हमारे बच्चों को भी चेंज कर दिया आपने।
हाँ, हाँ,
बहुत सारे जो पूछते भी नहीं थे माँ बाप को, अब वो उनके पैरों के तलवों पे रोज़ तेल भी लगाते हैं, पैरों को।
हाँ, बहुत सारा। हम्म। वैलेंटाइन वैलेंटाइन डे पे ना जी बच्चे अपनी मम्मी के लिए गुलाब लेके आए, क्या मजे की बात थी।
तो ये ये कितनी, ये बहुत अच्छी बात है कि कोई
हाँ। <laughs> और और उन्होंने ये भी कहा मम्मी ये पापा को देना।
<laughs> नहीं, मम्मी भी वैलेंटाइन हो सकती है, मम्मी से अच्छी वैलेंटाइन कौन सी है।
<laughs> हाँ हाँ हाँ, और कोई भी नहीं हो सकता जी, कोई भी नहीं हो सकता।
बिल्कुल बिल्कुल।